Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग Environmental Geography की जो नेक्स्ट हमारी टॉपिक है environmental hazards and remedial measures, इसको हम लोग आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आपको याद होगा जब हम लोग Geography of India हम लोग डिस्कस कर रहे थे, उसका कंटेम्प्रेरी जो इशू सेक्शन था उसमें भी हम लोग environmental hazards को डिस्कस किए हुए थे डिटेल में। फिर भी यहाँ पे एक बार हम लोग फिर से यहाँ पे डिस्कस करते हैं environmental hazards और remedial measures होते क्या हैं। देखो, हमको पता होगा कि इन्वायरमेंट क्या होती है, हमारी सराउंडिंग थिंग्स हैं, बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट्स जो भी हैं हमारी, वो हमारी सराउंडिंग थिंग्स हमारी इन्वायरमेंट कहलाती है। और इन्वायरमेंट हमें काफ़ी कुछ देती है, यानी काफ़ी कुछ हमें एडवांटेज होता है इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट से, और हम सस्टेन करते हैं इन्वायरमेंट के थ्रू ही। लेकिन इन्वायरमेंट में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती है, कुछ ऐसा बिहेव करता है इन्वायरमेंट कभी-कभी जो कि ह्यूमन के लिए या ह्यूमन के प्रॉपर्टी के लिए यहाँ पे लॉस होता है, ठीक है। तो ऐसे इन्वायरमेंट के बिहेवियर या ऐसे इन्वायरमेंट के एक्शन को हम बोलते हैं environmental hazards. तो environmental hazards क्या होते हैं? जो इन्वायरमेंट के बिहेवियर या एक्शन जो ह्यूमन की प्रॉपर्टी या ह्यूमन को ही लॉस पहुंचाए, वो हमारी environmental hazards होते हैं, ठीक है। तो environmental hazards को आप वन लाइन में ऐसे आप डिफाइन कर सकते हो। यदि लिखना हो तो आप कैसे लिखोगे यहाँ पे, एक तो आप लिख सकते हो environmental hazards are the element of circumstances in the environment that have potential to cause harm to people और प्रॉपर्टी और बोथ, ठीक है। Environmental hazard are the possibility of risk cause by the environment, उसको बोलते हैं environmental hazards. देखो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है डिजास्टर और हैजार्ड्स में। डिजास्टर हैजार्ड्स कभी-कभी लगभग में सेम टर्म्स यूज़ किया जाता है, लेकिन हैजार्ड्स क्या होती है, पॉसिबिलिटी ऑफ the, यहाँ पे हार्म पहुँचाने की जो पॉसिबिलिटी है उसको हैजार्ड्स बोलते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे आपने घर बनाया हुआ है और यहाँ पे एक तरह से आ, ये हमारा हिल है, हिल के ऊपर बड़े-बड़े रॉक्स भी हैं, लेकिन घर आप नीचे बनाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो घर बना हुआ है एक हजार्डस जोन में बना हुआ है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक रॉक यदि गिरेंगे तो घर, यहाँ पे घर को नुकसान पहुँचेगा, तो एक तरह से हजार्डस है, लेकिन ये डिजास्टर नहीं है, ठीक है। डिजास्टर कब होगा? जब ये रॉक घर के ऊपर गिर जाएगा तो हम बोलेंगे उसको डिजास्टर है। तो हजार्डस का यहाँ पे सिंपल मतलब है कि पोटेंशियल टू हार्म, मतलब ऐसी एक्टिविटीज, ऐसी चीज़ें जो हमारी मैन को या प्रॉपर्टी को हार्म पहुँचाने की पोटेंशियल रखती है, वैसे हमारे environmental hazards होते हैं।
ठीक है, एग्जाम्पल तौर पे आप यहाँ पे दे सकते हो अर्थक्वेक हो गए, लैंड लैंडस्लाइड हो गए, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे इन्वायरमेंटल हजार्ड सब हमारे में आते हैं। तो यहाँ पे दो तरह से इन्वायरमेंटल हजार्ड्स होते हैं। एक तो नेचुरली कॉज होते हैं, यानी कि ह्यूमन उसमें कोई भी रोल प्ले नहीं करता है। दूसरी हमारी हमारी होती है human induced environmental hazards. Natural hazards में आप देखोगे तो वोल्केनिक इरप्शन, वोल्केनिक इरप्शन यहाँ पे ह्यूमन का कंट्रोल नहीं होता है। ये हमारी आप बोल सकते हो कि अर्थ के इंटीरियर से जो लावा निकलती है, आ, आ, जो हमारी इंटरनल जो अर्थ की जो फोर्स होती है उससे हमारे वोल्केनिक इरप्शन होते हैं। अर्थक्वेक पे भी ह्यूमन का जनरली कंट्रोल नहीं होता है, ह्यूमन इंड्यूस्ड भी अर्थक्वेक होते हैं, लेकिन नेचुरली भी आते रहते हैं। ठीक है, लैंडस्लाइड भी ऐसे ही होती है, साइक्लोन आप बोल सकते हो नेचुरली भी होती है, lightning, hail storm, forest fire, cloud burst, flood and drought, cold wave, heat wave, epidemics, ये सारी चीज़ें नेचुरली भी होती है। कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे ह्यूमन इंड्यूस्ड भी होती है या उसकी इंटेंसिटी को ह्यूमन की एक्टिविटीज़ द्वारा ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये हमारी नेचुरल हजार्ड्स हो गए या इन्वायरमेंटल हजार्ड्स जो नेचुरली होते हैं वो हमारे हो गए। दूसरी जो इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स होते हैं वो हमारे ह्यूमन इंड्यूस्ड भी होते हैं। ह्यूमन की एक्टिविटीज़ के चलते या तो उनकी इंटेंसिटी बढ़ जाती है या आप बोल सकते हो कोई इनिशिएट भी होती है। जैसे यहाँ पे ह्यूमन इंड्यूस्ड लैंडस्लाइड भी हो सकते हैं। ऐसे एरिया पे यदि कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं जहाँ की जो स्लोप है, स्लोप ज़्यादा बढ़ गई है और यहाँ पे स्लोप इंजीनियरिंग एनालिसिस नहीं किए हैं तो लैंडस्लाइड होने की चांसेस होती है। अर्थक्वेक भी ह्यूमन इंड्यूस्ड हो सकते हैं यदि बड़े-बड़े डैम बना रहे हैं या कुछ ऐसे न्यूक्लियर टेस्ट कर रहे हैं जिससे कि अर्थक्वेक आती है। माइनिंग हो गए, पॉइजनस गैस रिलीज करते हैं, केमिकल्स फैक्टर ये हमारी हो गए, न्यूक्लियर वेस्ट हो गए या यूट्रोफिकेशन हो गए, जो हमारी आ, जो बहुत सारे फर्टिलाइज़र जो हम आ, यूज करते हैं खेतों में वो जाके तालाब में जमा हो जाते हैं, वहाँ पे यूट्रोफिकेशन, ये भी हमारे एक इन्वायरमेंटल हजार्ड्स में आता है। एपिडेमिक्स भी हो गए जैसे कोविड नाइन्टीन भी आप बोल सकते हो। तो इस हमारी एक ह्यूमन इंड्यूस्ड इन्वायरमेंटल हजार्ड्स हो गए। अब देखो यहाँ पे जो टर्म्स मेंशन किया गया है, रेमेडियल मेंशन किया गया है, मैनेजमेंट यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है। ठीक है, मैनेजमेंट का मतलब है कि जो हमारी इन्वायरमेंटल हजार्ड है उसको कैसे मैनेज करें। देखो हजार्ड्स को यहाँ पे मैनेज नहीं कर सकते हैं। एक तो जो ह्यूमन इंड्यूस्ड हमारी इन्वायरमेंटल हजार्ड्स हैं उसको हम मैनेज कर सकते हैं, उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लो अर्थक्वेक यदि ह्यूमन इंड्यूस्ड आने वाला है तो उसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। बड़े-बड़े डैम न बना के छोटे-छोटे डैम बनाएं, माइनिंग अच्छे से कर सकते हैं। लैंडस्लाइड को रोकने के लिए जो स्लोप इंजीनियरिंग होती है एनालिसिस, उसको हम करके वहाँ पे कंस्ट्रक्शन करें तो हमारी ह्यूमन इंड्यूस्ड जो लैंडस्लाइड है वो हमारी प्रिवेंट हो सकती है। तो रिमीडियल में भी दो टाइप की है, एक नेचुरल जो हमारी इन्वायरमेंटल हजार्ड्स होती है उसको प्रिवेंट तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसके इम्पेक्ट को हम मिनिमाइज कर सकते हैं। जैसे मान लो अर्थक्वेक आती है नेचुरली, तो अर्थक्वेक हम प्रिवेंट नहीं कर सकते हैं, अभी हमारी टेक्नोलॉजी उतनी है नहीं कि उसको हम प्रिवेंट कर सकते हैं, लेकिन हम उसके जो इम्पेक्ट है उसको मिनिमाइज कर सकते हैं अच्छे घर बना के, जो क्लाइमेट सॉरी अर्थक्वेक रेजिलिएंट जो हमारे घर होते हैं उसके बना के, या जो यदि मान लो वहाँ पे अर्थक्वेक आई है तो टाइमली वहाँ पे जो सहायता पहुँचाया जाए उससे हम मिनिमाइज कर सकते हैं। ठीक है, तो नेचुरल जो हैजार्ड्स होते हैं, नेचुरल जो हैजार्ड्स होते हैं, इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स होते हैं, उसको हम क्या कर सकते हैं, उसके इम्पैक्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं कैपेसिटी बिल्डिंग करके। लेकिन जो हमारी ह्यूमन इंड्यूस्ड हमारी इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स होते हैं उसको हम प्रिवेंट कर सकते हैं। ठीक है, ह्यूमन इंड्यूस्ड को हम प्रिवेंट कर सकते हैं। प्रिवेंट करने के लिए हमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसकी स्ट्रेटजी को अपनाने की ज़रूरत है। और इसके अलावा आप बोल सकते हो कि जैसे कहीं पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो साइंटिफिक स्लोप एनालिसिस करने की ज़रूरत है, और बड़े-बड़े डैम नहीं बना नहीं बनाना चाहिए। सॉइल इरोजन को रोकने की ज़रूरत है। ऑर्गेनिक फार्मिंग आप करोगे तो यूट्रोफिकेशन जो होती है वो नहीं होंगी। और बिग डैम ना बनाए नहीं बनाया जाए, टॉक्सिक मटेरियल जो है ये रिलीज नहीं किया जाए। ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें, या सिक्योरिटी जो नॉर्म्स होते हैं कंपनी में वो नेगलेक्ट किए जाते हैं पैसे बचाने के लिए, उसको स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन किया जाए, जो सिक्योरिटी नॉर्म्स होते हैं उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाए। इन सब चीज़ों से जो हमारी नेचुरली इंड्यूस्ड जो हमारी इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स होती हैं उसको हम यहाँ पे प्रिवेंट कर सकते हैं। और जो सॉरी ह्यूमन इंड्यूस्ड वाले में नेचुरली जो आते हैं इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स, उसके में उसके लिए हमें क्या करनी चाहिए, हैजार्ड्स मैपिंग करनी चाहिए। जैसे मान लो कहाँ पे फ्लड आ रहे हैं, जहाँ पे फ्लड आते हैं पहले से गवर्नमेंट को पता होना चाहिए, पब्लिक को पता होना चाहिए कि इस डेट इस मंथ में फ्लड ज़्यादा आता है, तो वहाँ पे उसके प्रिकॉशन ले सकते हैं। ठीक है, और साइक्लोन शेल्टर बना सकते हैं साइक्लोन के लिए, जिससे कि हमारी ह्यूमन या प्रॉपर्टी को जो लॉस होती है वो कम हो सकती है। लाइटर मटेरियल यूज़ करें बिल्डिंग्स के लिए जहाँ पे हाई सिस्मिक प्रोन वाले एरिया है अर्थक्वेक की, और जो फ्लड फॉरकास्टिंग मैकेनिज्म को स्ट्रेंथनिंग किया जाए, और रिवर के जो हमारी स्पेस होती है, फ्लड स्पेस होती है, उसको ज़्यादा दिया जाए जिससे कि हमारी फ्लड को रोका जा सके। और वाटर शेड मैनेजमेंट किया जाए ड्रॉट वाले जहाँ पे एरिया है वहाँ के लिए। ठीक है, तो हजार्ड मैपिंग से हमें पता चल जाएगा किस टाइप की हजार्ड्स आती है। यदि फ्लड आती है तो फ्लड के प्रिवेंशन किया जाए, ड्रॉट आती है तो वाटर शेड मैनेजमेंट वहाँ पे किया जाए। तो इन चीज़ों से हम यहाँ पे जो हमारी इन्वायरमेंटल हजार्ड्स हैं उसको मिनिमाइज किया जा सकता है उसके इम्पैक्ट को। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग यहाँ पर डिस्कस किए इन्वायरमेंटल हजार्ड्स होती क्या है, क्यों आती है और उसके रेमेडियल्स के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं।
तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. I hope यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आ, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। उसके बाद हमारा Environmental Geography है वो हमारा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। आज हमारा सेकेंड लास्ट था, कल हमारा जो टॉपिक होगा वो लास्ट टॉपिक होगा Environmental Geography का। तो थैंक यू।